अब सपोज कीजिए कि कोई ऐसा बंदा जिसके यहाँ ऑलरेडी कस्टम्स की रेड पड़ चुकी है या आ, कोई और फेमा रेगुलेशंस वगैरह किसी और रेगुलेशन के अंदर में रेड पड़ चुकी है और पता चला कि उसकी कुछ इनकम थी जो उसने हाइड की है, जीएसटी की रेड, फेमा की रेड, कस्टम्स की रेड, इन सब लोगों ने रेड मारी और उन्होंने कुछ तो इनकम जो आपने डिस्क्लोज नहीं की थी, जिसके आपने टैक्सेस वगैरह नहीं भरे थे, वो सब कुछ पता चले। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भी पहुंचेगा कि भैया हमारी भी इनकम तुमने फिर हाइड की, अगर उनकी हाइड की है तो हमारी भी हाइड की है, हम भी चेक करेंगे। यहाँ पे बुक्स ऑफ अकाउंट तो सामने वाला लेके चला गया, दूसरे एक्ट में लेके चला गया। अब हम रेड मारने भी जाएँगे तो मिलेगा क्या, क्योंकि उसके यहाँ ऑलरेडी रेड हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट क्या करेगा, एक रिक्वेस्ट लेटर भेजेगा उन लोगों को, उनको बोलेगा जब आपका assessment हो जाए तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हमें भेज देना, जो एसेट्स आपने सीज किए हैं आपकी लाइबिलिटी सेट ऑफ करने के बाद में वो एसेट्स हमको भेज देना, हम हमारे यहाँ पे इनका 153 ए के अंदर में assessment करना चाहेंगे, 153 ए में assessment करना चाहेंगे। अब रेड नहीं मारेंगे, रेड मार के मतलब नहीं है यार, रेड मार के क्या करेंगे, तो अब रेड नहीं मारेंगे, अब सिर्फ सामने वाले से बुक्स ऑफ अकाउंट ला मंगा लेंगे और जिस दिन हमें वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मिल गई ना, उस दिन मान लेंगे कि रेड कंप्लीट हो गई। जिस दिन बुक्स ऑफ अकाउंट्स हमको मिल गई, एसेट्स वगैरह जो उन्होंने सीज किए थे हमको भेज दिए, उस दिन मान लेंगे कि रेड कंप्लीट हो गई और अब 153 ए का पूरा का पूरा assessment स्टार्ट करेंगे। You have a reason to believe principal director, director general, principal director, director, principal chief commissioner, chief commissioner, principal commissioner, commissioner. As per the information available कि हम 131, 142, 1 का नोटिस देंगे तो भी वो रिप्लाई नहीं करेगा। क्यों नहीं? क्योंकि उसके बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह सब कुछ दूसरे डिपार्टमेंट्स के पास है, customs, commissioners etcetera. Books of accounts वगैरह हम मांगेंगे तो भी वो नहीं देगा। क्यों? क्योंकि वो सारी की सारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स उनके पास पड़ी है। Any asset represent wholly और पार्टली और प्रॉपर्टी जो डिस्क्लोज नहीं हुई है और ये एसेट्स वगैरह उनके पास पड़े हैं, तो फिर ये लोग डायरेक्ट करेंगे, may authorise an additional director, additional commissioner, joint director, joint commissioner, assistant deputy commissioner वगैरह and income tax officer to require the officer और authority under any law above as the case may be to deliver such books of accounts, other documents और assets to the requisitioning officer. Requesting officer को ये लोग पावर देते हैं, उनको बोलते हैं आप रिक्वेस्ट कीजिए कि आपका जब काम खत्म हो जाएगा तो ये सारे बुक्स ऑफ अकाउंट हमें भेज दीजिए, जो भी एसेट्स वगैरह का सेटलमेंट आपने किया उसके बाद में एसेट्स भी हमारे पास भेज दीजिए। क्लियर है? रीजन टू बिलीव डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ रिकॉर्ड करके रख लीजिए। Delivery of books of accounts to the requisition officer. सामने वाले का जब assessment खत्म हो जाएगा, the officer authority under the law referred above as the case may be will deliver the books of accounts and documents to the requisitional officer henceforth.
जो भी प्रोविजंस वगैरह उसके बेसिस पे एप्लीकेबल हो जाएंगे। क्लियर है? अलग से कुछ और मंगाना है तो आप अलग से मंगा लेंगे। वापस टाइमलाइन पे जाना पड़ेगा। ऐसे केस में assessment कब होगा? ऐसे केस में 153 1, हमने यहाँ 132 ए भी पढ़ा है, तो टाइमलाइन सेम है 12 मंथ्स। अरे पर कब से काउंट करें? तो 132 ए के लिए देखिए यहाँ पे आगे में आपको प्रेजम्पशन दिया गया है। 132 में ऑन कंक्लूजन ऑफ सर्च से हम मानते हैं कि ये फाइनेंशियल ईयर का end on the date of conclusion है, and in case of requisition of books, actual receipt of books, accounts और other documents by the authorised officer. उस ऑफिसर को जिस दिन ये बुक्स मिल जाएंगे उस फाइनेंशियल ईयर के एंड से 12 महीने, उस फाइनेंशियल ईयर के एंड से 12 महीने। क्लियर है यहां तक के? वहां से हम लोग assessment स्टार्ट करेंगे। अब यहां पे आपको टाइमलाइन जो दिया गया है वो टाइमलाइन आपको दिया गया है कि हम कौन से 6 assessment ईयर्स को असेस करना चाहते हैं। क्लियर है, समझ में आया? हम कौन से 6 assessment ईयर्स को असेस करना चाहते हैं, समझिए। 4 अप्रैल 2019 हमने रिक्वेस्ट भेजा कस्टम्स डिपार्टमेंट को कि आपको जो भी कुछ मिला है हमारे पास भिजवा दीजिएगा जब आपका assessment कंप्लीट हो जाएगा। उनका assessment कंप्लीट हुआ 4 अप्रैल 2020, उन्होंने हमको बुक्स ऑफ अकाउंट्स भेजी 8 अप्रैल 2020। इस फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं हम 2021, तो आपको assessment एंड करना है 31 मार्च 2022। कौन से assessment ईयर्स? ये आपने रिक्वेस्ट भेजा है, ये आपने रिक्वेस्ट भेजा है, तो मैं बोलूंगा ये रिक्वेस्ट है आपकी 19-20 फाइनेंशियल ईयर की। मैं इसके पहले के 6 साल 17 18, 16 17, 15 16, 14 15, 13 14, ये 6 साल ओपन करूंगा। इसके अलावा और 4 साल अगर मुझे ओपन करना है, ये डेट से मत देखिए आपको बुक्स किस दिन मिली, कौन से 6 फाइनेंशियल ईयर ओपन करना है ये तो मैं रिक्वेस्ट डेट से ही देखूंगा, पर assessment कब तक कंप्लीट कर सकता हूं? 31 मार्च 2022। क्लियर है, समझ में आया? चलिए <clears throat> आई होप यहां तक क्लियर है। अच्छा, कुछ और डेट्स हम लोगों की बची है, मैं आप लोगों को बताऊंगा वो भी। Assessment खत्म होने के बाद क्या होगा? आपके ऊपर लाइबिलिटी भेजी जाएगी, डिमांड नोटिस भेजेंगे, इतना पैसा आपको भरना है। 153 ए के पूरे के पूरे assessment के अंदर हर assessment का अलग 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 आपको भेजा जाएगा। अब वो आपको बोलेंगे डिमांड भरिए, आप बोलोगे कैश तो आप लेके चले गए थे, सेट ऑफ कर लीजिए, सेट ऑफ कर लीजिए, ऑब्वियस सी बात है, सामने वाला भी यही बोलेगा मैं जो कैश लेके गया हूं मैं उसे सेट ऑफ कर दूंगा आपकी टैक्स लाइबिलिटी के against. Permissible adjustments of assets seized under 132 under requisition under section 132A, existing liabilities under income tax अगर आपकी कोई ड्यू है, amount of liability determined along with assessment penalties वगैरह जो भी कुछ है, and amount of liabilities arising based on settlement commission. Settlement commission के ऊपर हम लोग अभी नहीं आएंगे, आप अपना केस सेटल करके क्लोज करा सकते हैं, वैसी वाली बात है। तो ये सारी की सारी सेटल कर दी जाएगी। Existing liability should not include advance tax payable. Existing liability आपका एडवांस टैक्स पेएबल नहीं आएगा, बाकी सारी की सारी लाइबिलिटीज आएगी। क्लियर है यहां तक के? अब यहाँ पे पे तो सारे एसेट्स बोले गए हैं, तो क्या वो लोग बेच देंगे? ज्वेलरी उनको मिली, बुलियन मिला, वो भी बेच देंगे? नहीं, ऐसा नहीं होगा। पहले आपको बोलेंगे कैश तो एडजस्ट कर देंगे, फिर आपको बोलेंगे कुछ और कम पड़ रहा है, वो बोलेंगे आप पैसे भरिए, आप नहीं भरेंगे हम आपके एसेट्स बेच देंगे। नहीं, पहले आपको बोला जाएगा कि भैया भर दो, नहीं भरोगे तो फिर हम आपके एसेट बेचेंगे। क्लियर है? उन एसेट्स में अगर कोई कैपिटल गेन वगैरह आया, उसके ऊपर टैक्स आप नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में आगे जाके भरिए, आगे जाके भरिए। अब ये मत बोलना उसकी भी लाइबिलिटी यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगी, एमसीक्यू बन जाएगा। असेसिंग ऑफिसर ने बेच दिया, बेचने में जो कैप गेन आया उसको भी सेट ऑफ कर दिया साइड में ही। बताओ असेसिंग ऑफिसर ने सही किया कि गलत किया? गलत किया, नहीं कर सकता आप। ठीक है, नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में वो आगे जाके टैक्सेबल रहेगा, समझ गए? If the assets consist solely of money or partly of money and partly of other assets, assessing officer may apply the money in discharge of liabilities mentioned above, will discharge to the extent of money so applied. Assets other than money for the discharge of such liability will still remain undischarged. For this purpose, assets shall be deemed to be under distraint as if such distraint was affected by assessing officer, as the case may be, tax recovery officer, under authorization of principal chief commissioner, chief commissioner, commissioner, principal, assessing officer or the tax recovery officer, as the case may be, may recover the amount of liabilities by sale of such assets in the manner laid down under third schedule. ठीक है, क्लियर है यहां तक क्या? रिलीज ऑफ सीज्ड एसेट्स, ये एसेट्स आपको रिलीज कर दिए जाएंगे where the person concerned makes an application to the assessing officer. Assessment होने के पहले की बात कर रहा हूं। Assessment, सर्च हुआ, सीजर हुआ, आपके एसेट्स लेके चले गए, आपको चाहिए, मेरे पास ज्वेलरी वगैरह सब कुछ मेरे घर में पड़ी थी, वो लोग सब ज्वेलरी वगैरह उठा के लेके गए। हमने उनको बोला भाई कुछ तो ज्वेलरी रहने दो, ढाई सौ ग्राम पाँच सौ ग्राम का रूल है, उतना छोड़ देंगे, बाकी सारी की सारी ज्वेलरी वो उठा के लेके चले जाएंगे। मैंने उनको बोला अरे भाई सामने शादियां वगैरह रहेगी, घर के मेंबर्स के पास ज्वेलरी रहना चाहिए, वो कुछ नहीं सुने, सब उठा के लेके चले गए। बाद में मैं क्या कर सकता हूँ, मैं उन्हें एप्लीकेशन दे सकता हूँ कि प्लीज अब मैंने सब कुछ डिस्क्लोज कर दिया है, आपके पास बाकी के एसेट सफिशिएंट है, सब कुछ है, ज्वेलरी रिलीज कीजिए, वो कर सकते हैं। ये वन थर्टी टू बी फोर के अंदर में बताया गया है, makes an application within 30 days from the end of the month in which the asset is seized. जब एसेट सीज हुए थे उसके 30 डेज के अंदर from the end of the month, release the asset and explain the nature and source of acquisition of asset seized. मैं उसका आपको बता रहा हूं कि ये मेरी व्हाइट के परचेज्ड है, दो नंबर के परचेज्ड है तो ओपन नहीं होंगे, जो व्हाइट के परचेज्ड है वो पूरे explained satisfactorily, then the assets are required to be released within 120 days.
from the date on which last of the authorizations for search under 132 is executed after meeting any existing liabilities. After meeting any existing liabilities. 4 अप्रैल 2019 लास्ट डेट जब सर्च हुआ था, ठीक है। आपको एप्लीकेशन देना है 30 days from the end of the month in which the asset is seized. ये डेट को एसेट सीज हो गया। आप 31 मई 2019 तक, इस मंथ के एंड से 30 दिन, 30 मई 2019 तक के एप्लीकेशन दे दीजिए कि आपको ये एसेट्स चाहिए। सामने वाला आपको ये एसेट कब तक दे देगा? 120 days from the date on which last of the authorizations under 132 is executed. Last of the authorization under 132 is executed. Last date, इससे 120 दिन गिनेंगे। अप्रैल के 26 दिन हो गए, मई के 31 दिन हो गए, जून के 30 दिन हो गए, 26, 31, 30, 120 से माइनस करता हूं, 31 दिन जुलाई के हो गए, 2 अगस्त 2019 तक के रिलीज कर देगा। क्लियर है, समझ में आया? चलिए, Assessee shall be entitled to simple interest at the rate of half percent per month or part of the month. Half percent per month or part of the month if the amount of asset seized exceeds the liability eventually. 153A का पूरा assessment होने के बाद for the period immediately following the expiry of 120 days from the date on which the last of the authorizations for search under 132 or requisition under 132A was executed to the date of completion of assessment under 153A. समझते हैं इसको। 4 अप्रैल 2019 रेड कंप्लीट हुई। ये है फाइनेंशियल ईयर 1920। 31 मार्च 2021 153 ए का assessment लेट से कंप्लीट हुआ। हम लोग लास्ट डेट ही पकड़ते हैं कि इस दिन assessment कंप्लीट हुआ। 5 करोड़ की कैश लेके चले गए थे, 153 ए में 3 करोड़ की कैश यूज हो गई। आप 31 मई 2019 तक के रिक्वेजिशन दे सकते थे कि भैया हमारे एसेट्स हमको वापस कीजिए। 1 करोड़ रुपए आपको रिटर्न कर दिए गए। कब रिटर्न किए गए? मैं 120 दिन गिना था आपके, 2 अगस्त 2019। 1 करोड़ रिटर्न कर दिया, 5 करोड़ में से 1 करोड़ रिटर्न कर दिया, 4 करोड़ रुपए पड़े हैं, 4 करोड़ में से 3 करोड़ की टैक्स निकल गई, बचा हुआ 1 करोड़।
बचे हुए एक करोड़ के ऊपर सरकार आपको आधे परसेंट का ब्याज देगी। कब से? कब से? ये वाली बात अच्छे से समझ लो। हाफ परसेंट पर मंथ और part thereof if the amount seized exceeds the liability for the period immediately following the expiry of 120 days, immediately expiring the period of 120 days from the date on which the last authorization was complete, यानी 120 डेज खत्म होने के बाद हमारा 2 अगस्त का डेट बना था, and was executed for completion under assessment 153A. 2 अगस्त 2019 से लेके 1 सितंबर 2019, एक महीना हुआ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी 2020, ठीक है, जनवरी 2020 से लेके जनवरी 2021, 12 महीने, यहां तक के 12 महीने हो गए, और ये हो गया 1 2 3 4 5 महीने, 17 महीने हो गए, 17 महीने। अ, फेब 2021 18 महीने, मार्च 2021 19वां महीना, 19वां महीना 1 मार्च, और part of the month 20 months हो गए। 20 मंथ्स के लिए हम आपको हाफ परसेंट पर मंथ, वो जो 1 करोड़ रुपए है, 1 करोड़ रुपए एक्सेस लाइबिलिटी जो निकली है, एक्सेस अमाउंट जो निकला है, जो सीज हुआ है, उसके ऊपर आपको पे कर देंगे। समझ गए? पूरी की पूरी मेहनत समझे। 1 crore into half percent into 20 months, इतना इंटरेस्ट हम आपको पे कर देंगे। 10 लाख रुपए का इंटरेस्ट पे कर देंगे। ये पैसे रखे कहां जाते हैं? ये गवर्नमेंट ट्रेजरी के अंदर में डिपॉजिट कर दिए जाते हैं, यानी गवर्नमेंट इसके ऊपर इंटरेस्ट कमा रही है, कोई यानी यूज कर रही है गवर्नमेंट इसको अपने बिजनेस पर्पस या जो भी पर्पस है उसके लिए यूज कर रही है, तो नथिंग टू वरी। पर एसेट्स वगैरह गवर्नमेंट के, अ, लॉकर में रहते हैं, तो वहां पे फर्क होता है। 30 days from the end of the month वगैरह सब कुछ आपको बताया गया है। इसके अलावा assessee is entitled to simple interest for amount of assets seized, assets की फेयर वैल्यू के बेसिस पे जो भी अमाउंट निकलेगा उसके बेसिस पे हम लोग हाफ परसेंट का आपको इंटरेस्ट पे करेंगे। क्लियर है? समझ में आया? तो मैंने आपको एक कैलकुलेशन पूरा का पूरा समझाया है, यहां तक कि समझ लीजिए। हम बोल रहे हैं कि अगर कोई भी एसेट वगैरह सब कुछ सीज कर लिया जाता है, अगर एसेट वगैरह सीज कर लिया जाता है तो उसका पैसा आपकी जो लाइबिलिटी है उसके अगेंस्ट एडजस्ट हो जाएगा। आपको बोला जाएगा बचा हुआ पैसा भरिए, नहीं भरेंगे जो एसेट सीज हुए हैं उनको भी बेच दिया जाएगा और उसके ऊपर जो भी आपका टैक्स निकलेगा वो रिकवर कर लिया जाएगा। उस पर अगर कोई गेन आ गया तो गेन आप नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस के अंदर टैक्सेबल हुआ, उसका टैक्स यहां पर रिकवर नहीं किया जाएगा। एडवांस टैक्स इस रिकवरी में नहीं आता। ये पैसों से आपकी एग्जिस्टिंग लाइबिलिटी, इस सेक्शन की लाइबिलिटी, सेटलमेंट कमीशन से जो लाइबिलिटी आ रही है वो एडजस्ट की जाती है।
क्लियर है यहाँ तक के? अगर आपको उसमें से कोई भी पैसा आपका एक्सप्लेन्ड इनकम है या कोई एसेट आपका एक्सप्लेन्ड एसेट है तो आप एप्लीकेशन दीजिए हमको, आप हमें एप्लीकेशन दीजिए, हम ये पैसे आपको लौटा देंगे within 120 days from the last date in which the assessment was, search was completed. 120 days में दे देंगे, पर आपका एप्लीकेशन 30 दिन में आ जाना चाहिए। सपोज कीजिए पूरा assessment हो गया, सब कुछ हो गया, उसके बाद में पता चलता है कि हमने आपसे जो एसेट सीज किए हैं वो ज्यादा अमाउंट के हैं rather than what वो should have been the liability. Difference पे हम आपको आधे परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ के ऊपर में इंटरेस्ट पे कर देंगे फ्रॉम that 120 days के बाद से। ये ध्यान रखिए, पहले भी 120 दिन के बाद, क्योंकि तब तक के आप रिटर्न का रिक्विजिशन दे सकते थे, से लेके जो भी हमारा 153 ए के अंदर में एंडिंग डेट आता है। क्लियर है यहाँ तक के? हमने 132 ए भी पढ़ा, जहाँ सामने वाले की बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह custom department, FEMA department, GST department, ऐसे किसी डिपार्टमेंट के पास पड़ी और हमको लगता है यहाँ भी इनकम एस्केपिंग assessment है, हम उनको नोटिस देंगे आपका जब काम हो जाए तो ये बुक्स हमें भेज देना। इसके बाद में हम 6 assessment ईयर्स तक के सामने वाले का assessment करेंगे। 153 में हम लोगों ने पढ़ा कि 12 महीने के अंदर फ्रॉम द डेट हमको ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स मिल गई, उस फाइनेंशियल ईयर के एंड से 12 महीने, उस फाइनेंशियल ईयर के एंड से 12 महीने के अंदर अंदर हम लोग ये पूरा का पूरा assessment कंप्लीट करेंगे। क्लियर है यहाँ तक के? चलिए कुछ और बातें यहाँ पे समझ लीजिए। अगर 142 2A में ऑडिट करवाने की जरूरत पड़ी तो हम लोगों ने जो 153 में टाइमलाइन में पढ़ा वही बातें यहाँ भी हो जाएगी। ऑडिट कंप्लीट करने के लिए जितना भी टाइम रिक्वायर्ड है, या फिर अगर वो सेट असाइड कर दिया गया है ऑर्डर तो सेट असाइड करने के डेट तक का पीरियड हम लोग एक्सटेंड कर देंगे। वैल्यूएशन ऑफिसर को हमने रेफर किया तो वैल्यूएशन ऑफिसर को जो टाइम लगा है वो पूरा का पूरा ऐड कर देंगे हम लोग, ठीक है। Is referred under 153 A2 is annulled, set aside कर दिया गया ऑर्डर। फिर बाद में हम हायर अथॉरिटी तो 153 ए का हमने ऑर्डर दिया, ये सेट असाइड कर दिया गया है। उसके बाद में वापस से ये हम लोगों को बोला गया कि ठीक है आप इसको वापस से देखिए, from the date of annulment to the date the annulment is set aside, वो भी पीरियड यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। अगर इंटरनेशनली 92, 90 ए के अंदर में हम लोगों ने कोई रेफरेंस दिया है अ पीरियड ऑफ 1 ईयर, या फिर वहाँ पे जो भी टाइम लगा विच एवर इज लेस का आपको बेनिफिट मिल जाएगा, उतना टाइम पीरियड हम लोग आपको एक्स्ट्रा देने वाले हैं। सेम पॉइंट्स ऑफ लिमिटेशन आएँगे। अगर इन सबके बाद भी जो टाइम बच रहा है वो 60 डेज से कम बच रहा है तो मिनिमम हम आपको 60 डेज का बेनिफिट देंगे। ये बातें यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। चलिए सेटलमेंट कमीशन का पॉइंट फिलहाल इग्नोर कीजिए। 153 सी क्या हुआ, हमने आपको आ, ये समझिए कि जब सर्च हुआ तो सर्च के समय कुछ एसेट्स मिले जो हमने बोला नहीं हमारे नहीं है किसी और के, हमारे नहीं है किसी और के।
पर वो लोग भी डीम करके अपने साथ लेके चले गए। वो बंदा आया भी नहीं, यानी बोलने के लिए नहीं आया कि नहीं यार ये एसेट मेरे हैं प्लीज मत लेके जाइए, वो वाला केस नहीं, वो वाला केस नहीं जहाँ पे असेसिंग ऑफिसर ने बोल दिया ठीक है रख के रखिए, 60 दिन के अंदर अंदर मैं आपको रिप्लाई देता हूँ, नहीं दिया तो आप अपने साथ लेके चले जाना, वो वाला केस नहीं बोल रहा मैं आपको। असेसिंग ऑफिसर लेके चला गया, मैंने उनको बोला ये एसेट्स मेरे है ही नहीं, ये एसेट तो मेरे दोस्त के हैं, फिर भी वो लेके चला गया, नहीं माना उसने। अब क्या होगा, मेरा दोस्त असेसिंग ऑफिसर के पास जाएगा, असेसिंग ऑफिसर को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह सब दिखाएगा, बोलेगा देखिए सर ये सारे के सारे ज्वेलरी वगैरह सब मेरी है। असेसिंग ऑफिसर देखेगा, सेटिस्फाई हो जाएगा। अगर वो सेटिस्फाई हो गया तो ये सारी ज्वेलरी एसेट्स जो भी मैं बोल रहा हूं मेरे दोस्त की है, ये दोस्त को नहीं लौटाएगा, उसके ज्यूरिसडिक्शन का जो असेसिंग ऑफिसर है उसको दे देगा। अगर वो खुद है तो ठीक है, अगर वो खुद है तो वो वैसे ही स्टार्टिंग में ही लेके नहीं जाएगा, अगर नहीं कोई और है तो वो उसको दे देगा और उसको बोलेगा भैया तू देगा अब इसका क्या करना है। वो बंदा क्या करेगा, 153 सी लाने का मोटिव समझिए, किसी के यहाँ कोई ऐसा एसेट मिल रहा है, मतलब एक तो बहुत एक्सट्रीम केस है, ग्रुप ऑफ पीपल है जो लोग गड़बड़ कर रहे हैं, ग्रुप ऑफ पीपल जो गड़बड़ कर रहे हैं, मेरे पास कुछ एसेट्स मिले उनके मिले हैं, वो भी बंदा गड़बड़ करता होगा, लॉजिकल है, मोस्टली यही केसेस होते हैं। बहुत रेयर केस ऐसा सिनेरियो बनेगा जहाँ जेन्युइनली किसी और के गुड्स, वैल्यूएबल गुड्स मेरे यहाँ पड़े होंगे, कोई नहीं छोड़ के जाता, बहुत रेयर केस में ऐसा होगा। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया, बहुत रेयर केस होता है। उसको देंगे, वो समझिए कि मेरे यहाँ जिसके गुड्स मिले वो भी चोर, मैं चोर, मेरे यहाँ जिसके गुड्स मिले वो भी चोर, ये जनरल प्रेजम्पशन रहेगा, चोर के घर चोरी आएगा, ऐसा जनरल प्रेजम्पशन रहेगा, ये बात ध्यान में रखिए। उसका असेसिंग ऑफिसर क्या करेगा, वो इस बंदे के ऊपर भी 153 ए ओपन कर देगा, बोलेगा 6 assessment ईयर्स ओपन करता हूं, पूरे के पूरे 6 assessment ईयर्स प्लस 4 assessment ईयर और ओपन कर सकता हूं, ये सब कुछ, ये पूरा का पूरा assessment सामने वाले का करेगा। बट ही मे, ही मे से कि नहीं चलो जाने दो, नहीं ओपन करता। अगर सामने वाले ने प्रूव कर दिया नहीं ये पूरा का पूरा व्हाइट की इनकम से खरीदा हुआ है और उसके बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स वगैरह सब क्लीन है, he is a person with a very good image, वो बोलेगा चल ठीक है लेके जा, नहीं ओपन करता। Handing over books of account, documents, assets seized or requisition to the jurisdictional officer where they belong to another person. 153C provides assessment or reassessment to any person notwithstanding anything contained under 139, 147, 148, 151, 153, same kahani. Any bullion, jewelry, valuable articles that belongs to or any books of accounts or any information that relates to any person other than person referred under 153A, जिसके यहाँ रेट पड़ी उसके नहीं, किसी और बंदे के हैं। The books of accounts, documents, assets seized will be handed over to the assessing officer having jurisdiction over the same. The jurisdictional officer will proceed against the other person. वो उस बंदे के अगेंस्ट में असेस करेगा या रीअसेस करेगा income of the person as per 153A. Only if he is satisfied that books of accounts, documents, assets seized have bearing on the determination of total income of such person for 6 assessment years immediately preceding the relevant assessment year to the previous year in which the search is conducted or requisition is made and for the relevant assessment years under 153A1. Timeline समझिए।
आपको बोला गया है the jurisdictional officer having jurisdiction over the person proceed against the other person. अच्छा नहीं, उसके पहले एनी मनी विलियन वगैरह और एसेट्स वगैरह belonging to any person other than person referred to in the 153A, then books of account, documents, assets seized shall be handed over to the assessing officer having jurisdiction over such person. अब ये वो कब देगा? या तो 153A का assessment खत्म होने के बाद या 153 के assessment चल रहा है उस दौरान, उस दौरान वो सामने वाला बंदा उसके ऊपर पूरा का पूरा ये assessment ओपन कर देगा। सामने वाले के जो भी एग्जिस्टिंग असेसमेंट्स वगैरह पेंडिंग है उन सबको वो अबेट कर देगा, उन सबको वो अबेट कर देगा। सेम बातें चलेगी। Date of initiation of search, such other person reference to date of initiation or making requisition under 132A in second proviso shall be construed to be the date of receiving the books of accounts or documents assets seized by the assessing officer. समझिए, ये सेक्शन आपको बोल रहा है उस बंदे के यहाँ आप रेड नहीं मारेंगे। क्यों नहीं मारेंगे? रेड पहले वाले के यहाँ मारी, उसके एसेट्स मिले, वो कॉशियस हो गया, अब उसके यहाँ रेड मारने का कोई फायदा नहीं है, उसको पता है अब तो मेरे यहाँ भी रेड हो सकती है, तो रेड नहीं मारेंगे अब उसके यहाँ। जिस दिन हमें बुक्स मिली, मान लेंगे कि रेड उस दिन कंप्लीट हुई है, मान लेंगे कि रेड उस दिन कंप्लीट हुई है, क्लियर है? और जो टाइमलाइन है वो उस दिन से चेक किया जाएगा। Notice for assessment year relevant to the previous year of search in case of notified class of persons. Same कहानी जो मैंने आपको बताया था, ये असेंबली वगैरह के पार्लियामेंट्री रूल्स वगैरह से रिलेटेड है, सब चीजें सेम जो वहां लिखी है वही यहाँ पे कॉपी की गई है। Manner of assessment where jurisdictional officer receives books of accounts etc. after the due date of filing the return. Manner of assessment where jurisdictional assessing officer receives books of accounts etc. after the due date of filing the return. In respect of relevant previous year in which the search is conducted or requisition, in such a case the other person where no return has been furnished or a return has been furnished by such person but no notice under 143 has been served, assessment or reassessment if any has been made before the date of receiving the books of accounts or documents or assets seized or requisition of assessing officer having jurisdiction over such person shall issue a notice, assess or reassess everything under 153A. 153A में आपका पूरा का पूरा assessment कर लेगा वो। क्लियर है यहाँ तक क्या? Applicability of Supreme Court guidelines on recording of satisfaction note, मतलब आपने सिर्फ रीजंस टू बिलीव वगैरह रहना चाहिए, ये बात फिलहाल ध्यान जाने दीजिए, ये बात हम लोग बाद में कवर करेंगे। Prior approval of joint commissioner required for, अब ये अगला सेक्शन है 153 सी के कंटिन्यूएशन में नहीं है, 153 सी का टाइमलाइन मेरे को डिस्कस करना है, पर ये वाला एक पॉइंट कंप्लीट कर लीजिए। Provides that assessment, reassessment of case in respect of each assessment years Shall not be made by an assessing officer below the rank of joint commissioner or with the previous approval of joint commissioner. Assessment कौन करेगा? Assessment करेगा जॉइंट कमिश्नर या जॉइंट कमिश्नर के ऊपर का बंदा। मैंने आपको कहा था authorise officer can not be an assistant commissioner वगैरह, असेसिंग ऑफिसर ऊपर के लेवल के बंदे ही ये सारी की सारी चीजें कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक क्या? चलिए मुझे आपको ये जो बंदा है इसका 153 ए का assessment कब होगा वो समझाना है। In case of a person addressed under 153 C, अभी जो हमने देखा उसके ऊपर भी 153 ए आपको स्टार्ट करना है। For the assessment years relevant to the previous year in which the search is conducted and for each of the six assessment years and for the relevant assessment year or years immediately preceding the assessment year relevant to the previous year in which the search is conducted. आपके केस में 12 months from the end of the financial year in which the last of the authorizations for 132 or requisition under 132A was executed, 12 months from the end of the financial year in which books of accounts or documents or assets seized or requisition are handed over to the jurisdictional assessing officer under 153C, whichever is later. Obviously यही वाला पॉइंट स्टैंड करेगा, पहला वाला पॉइंट स्टैंड ही नहीं कर सकता। ठीक है। Now reference is made to a transfer pricing officer, 12 months का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। समझिए, फाइनेंशियल ईयर 1920 में रेड हुई, कंप्लीट हुई, 31 मार्च 2021 153 ए का assessment हुआ। असेसिंग ऑफिसर, ऑथोराइज्ड ऑफिसर ने दूसरे ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर को 4 अप्रैल 2022 को, 4 अप्रैल 2022 को हैंड ओवर किए सारे के सारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स। हम इस फाइनेंशियल ईयर के एंड से 12 मंथ्स की बात कर रहे हैं, समझ में आया? 12 months from the end of the financial year in which the books is received, 22-23 से 12 मंथ्स 31 मार्च 2024 तक के उसका 153 ए का assessment कंप्लीट किया जा सकता है। सपोज उन्होंने ये डेट के पहले ही आपको बुक्स दे दी थी, 30 मार्च 2021 को ही बुक्स दे दी थी दूसरे ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर को। Let's say end of the financial year से 12 मंथ्स 31 मार्च 2022, ठीक है, क्लियर है यहां तक के समझ में आया? 31 मार्च 2022 तक के कंप्लीट करना पड़ेगा। नहीं, ये इसका end of the financial year हुआ, ये end of the financial year 31 मार्च 2021 हो गया, उसके बाद 12 महीने 31 मार्च 2022, समझ गए आप लोग? तो ऐसे कुछ टेक्निकल इश्यूज वगैरह, टेक्निकल वर्ड्स के क्वेश्चंस आपको एमसीक्यू में आ सकते हैं, इसीलिए ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है ना, ये थोड़ा सा ध्यान में रखिए कि किस तरीके से हमको ये पूरा का पूरा समझना है। ठीक है, मैंने आपको एक और सेक्शन बताया था, एक देखिए 292 CC, assessment to be made individually in such cases even where authorization or requisition mentions the name of more than one person. हर बंदे का assessment इंडिविजुअली होगा, भले एक assessment में मोर देन वन पर्सन का नाम होगा, पर हम हर एक बंदे का assessment इंडिविजुअली करेंगे, ऐसा इसमें बोला गया है। ठीक है, 132 और requisition under 132A, 153A, 153, 143 CC provides that it shall not be necessary to issue an authorization under 132 or make requisition under 132A separately. हर एक को अलग-अलग requisition देने की जरूरत नहीं है, but where requisition has been issued, name of more than one person is mentioned, such names or more than one person on such authorization shall not be deemed to constitute that it is issued in the name of association of persons या body of individual. उनको AOP BOI मत मानिए, हर एक जन का assessment इंडिविजुअली होगा, हर एक जन का assessment हम लोग इंडिविजुअली कर रहे हैं। I hope यहाँ तक कि पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया।